कदम ऐसे चलो कि कुछ निशान बन जाए और काम ऐसा करो कि दुनिया में नाम हो जाए। समझ रहे हैं ना हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? आप जनता हैं, समझ ही रहे होंगे। लोकसभा चुनाव में आज हम मड़ुआडीह क्षेत्र में हैं और हमारे साथ काफ़ी महिलाएं यहाँ पे हैं। उनसे जानते हैं कि चुनाव को लेकर के माहौल क्या है। क्या लगता है क्या माहौल है? सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेंगे।
मेरा नाम शर्मिला गुप्ता है। मैं मरोड़ी से आदर्श नगर नई बस्ती से हूँ।
क्या लगता है क्या माहौल देख रही हैं लोकसभा चुनाव में?
सर, माहौल भाजपा का ही दिख रहा है चारों तरफ और भाजपा सरकार से हम लोग काफ़ी खुश हैं। हम लोग को बहुत सुविधा मिली है और हम लोग चाह रहे हैं कि 400 बार नहीं 800 बार भाजपा सरकार रहे। और हम मैं।
ये कह रही हैं कि भाजपा सरकार से काफ़ी खुश हो आप।
जी प्रणाम सर, मैं साधना सैनी। भाजपा सरकार हम लोगों को महिलाओं को बहुत आगे किया है। हम महिलाओं के बारे में भाजपा ही सरकार सोची है और कोई सरकार नहीं आगे आई, इसलिए हम लोग भाजपा सरकार से बहुत खुश हैं। उसका धन्य बार बार धन्यवाद करते हैं।
आपको क्या लगता है कि मोदी जी तीसरी बार काशी से चुनाव लड़ रहे हैं तो आपको कुछ विकास विकास दिख रहा है?
हमें तो बहुत दिख रहा है और आगे भी बहुत पहले से हमारे बच्चे भी पढ़ाई करते हैं। हम कहिए तो मोदी जी के विषय में ऐसा कुछ कहना चाहेंगे जिनसे कि हमारी बेटियाँ बाहर निकल रही थी, सही से निकल नहीं पा रही थी, लेकिन अब चलती हैं तो बोलती हैं कि मम्मी अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छे से जाती हैं। इस बार वो बारह पास की हैं, लेकिन उन्हें बहुत अच्छा लगता है। उनकी जितनी फ्रेंड हैं वो सब भी ये सोचती हैं कि हमारे मोदी जी एक बार फिर आए और बहुत अच्छे से आए और अच्छे अच्छे से मतलब निकलें कि आगे भी वो चलें। और हम लोग पूरे परिवार, उनकी सहेलियाँ भी सब हम उनके सपोर्ट में हैं और आगे भी रहेंगे जब से हमारी जान रहेगी। और हम हमेशा चाहेंगे कि मोदी जी आगे आएँ और आगे भी रहें। और हम भाजपा का मतलब साथ दिए हैं, आगे भी देंगे। हमें बहुत अच्छा लगता है, हमारे छोटे बच्चे से लेके बड़े बच्चे तक। और वह अब पहली बात तो यह कि हम पुष्पा देवी, हमारा नाम भाई सॉरी इस बात के लिए, पुष्पा देवी, हम मौर्य हैं और हम किराया पर रहते हैं, लेकिन हमारे अंदर यही है, कल था या आज था। और हम सभी जनता से बताना चाहेंगे कि सभी लोग जुट के एकजुट होके मोदी जी के लिए कार्य करें और आगे बढ़ाएं, वो फिर से आए मोदी जी। बस भैया धन्यवाद। अगर जो गलती हुआ है उससे क्षमा करते हुए हमारी दिल से चाह है कि हे महादेव, हे जितने भारत दे, हमारे भारत देश के हैं, सपोर्ट करें कि हमारे मोदी जी फिर से आए और हम यही चाहेंगे।
बारह से चौदह के बीच में जो है नामांकन की बातें आ रही हैं, तो कैसे तैयारियां कर रही हैं आप लोग?
नामांकन की हम लोग तो ज़ोर शोर से तैयारी हो रही है और फिर आज हम लोग जो है हर घर जा रहे हैं। और अभी तो हम लोग के ऊपर बहुत ज़्यादा ये खुशी है कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री तीसरी बार 400 पार कर रहे हैं और घर घर जा रहे हैं, महिलाओं से हम लोग बातचीत कर रहे हैं तो देख रहे हैं सबके मन में खुशी है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री ऐसे हैं कि जो हम महिलाएँ सुरक्षित हैं। अगर हम दूसरे देश से अगर हम कंपेयर करें तो हमारी महिलाएँ सुरक्षित नहीं है। जैसे कि हमारा पड़ोसी देश है, वहाँ आप जाइए तो आप वहाँ बिना परमिशन के घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं। लेकिन हम सब महिलाएँ यहाँ पे इतना फ्री हैं कि कहीं भी जाना हो तो फ्री हम लोग जा सकते हैं, किसी से ना पूछना है ना कुछ करना है।
कोई डर भी नहीं लगता है, इतना अच्छा लगता है ना कि बच्चियाँ अपने आप के महसूस कर रही हैं कि हम कहीं भी खुल के जा रहे हैं आ रहे हैं, कोई टेंशन नहीं होता। पहले तो हमारी बच्ची दोनों, हमारी दो दो बच्चियाँ हैं, दोनों बारह बारह तक पढ़ी हैं, इस बार ये पास की हैं, लेकिन उन्हें कोई टेंशन नहीं। अब कंप्यूटर क्लास करने के लिए हम उनका कल कल फॉर्म भरे थे, आया था उनका, अब एडमिशन कराएंगे, वो जाएंगी कलेक्ट्री फार्म।
आप वोटर हैं? क्या लगता है कि होने के नाते क्या सोचते हैं?
कुछ नहीं, बस जो भी है सब अच्छा अच्छा रहे। बनारस में सब लोग अच्छे से रहे और जगह भी सब अच्छे से रहे, मोदी जी का नाम हो, और क्या चाहिए।
नाम हो, हम तो कहेंगे उनके लिए, हम जनता मिल के करें, हम जनता मिल के करें, उनका सपोर्ट
एक युवा होने के नाते आपको लगता था कि जैसे पहले लड़कियां सड़कों पर निकलती
हाँ,
करें कि वो
थी तो उनको
बहुत सुरक्षित हैं, बहुत सुरक्षित हैं।
फिर से आएँ। हम तो यही चाहे, जो हमारे दिल में है, जो हम करते हैं वो हम करेंगे।
यहाँ पे आप बारह एक बजे दो बजे, मैं खुद जाती हूँ दो दो बजे रात को मैं दर्शन करने जाती हूँ, मुझे कोई डर नहीं लगता। हम अकेले जाते हैं अकेले आते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं होता।
दो मुद्दे हावी हैं इस बार के लोकसभा चुनाव में, बेरोजगारी और महंगाई। लगता है क्या ऐसा कुछ है क्या?
देखिए, विपक्षी पार्टी जो है शुरुआत से ही विरोध करती चली आ रही है। जहाँ तक मैंने देखा है कि कांग्रेस राज में ऐसा कुछ भी नहीं था कि विकास हो। आज हम लोग महिलाएं गली गली जा रहे हैं तो रोड इतना साफ सुथरा है, जो गड्ढे थे वो वो भर गए हैं।
वो सब भर गए। हाँ,
और जो कहीं हम लोग और जगह पे जाते थे तो वहाँ पे बैठने में अजीब सा लगता था, लेकिन अब देखिए साफ सफाई हर जगह है।
साफ सफाई है, प्लस लाइन, बिजली, सब कुछ गांव में हम लोग के आया है।
राम रामलला जो है विराजमान हो गए, तो लगता है कि चुनाव पे कुछ देखने को मिलेगा इसका?
जी, बहुत खुशी हुई रामलला विराजमान हुए हैं, उनका जन्मदिन मनाया गया बहुत धूमधाम से। और हम महिलाएं सब सुरक्षित हैं मोदी जी की वजह से। उनकी उनका बार बार हम आभार व्यक्त करते हैं कि उनकी वजह से रामलला आए हैं हमारे अयोध्या में विराजमान हुए हैं। और दूसरी बात है कि हम तो यही चाहेंगे कि मोदी जी हर बार आवें, जितनी बार चुनाव हो, जब तक जिएँ तब तक उनका उम्र लंबा चौड़ा और भी लंबा हो। <laughs> हम यही चाहेंगे।
कैसे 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 आप लोग एक महिला होने के नाते कैसे प्रयास कर रही हैं कि 400 पार का जो नारा है मोदी जी का वो सफल हो?
सर, हम लोग को जो सुविधा मिला है, जो मतलब हम लोग को सरकार सुविधा दे रही है, कहीं भी जाने आने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। बेटियां सुरक्षित हैं, महिलाएं सुरक्षित हैं। जब से योगी सरकार आया है कोई ऐसा मतलब हम लोग के सब मतलब जगह पे कोई ऐसा हादसा नहीं हुआ है जिस वजह से भय डर सब कुछ ख़त्म हो गया है लड़कियों औरतों के मन में। हम लोग जब चाहे बाहर निकल सकते हैं कहीं।
तो नामांकन की तैयारी कर रही हैं क्या नामांकन है उनका।
जी बिल्कुल, और जिसका नहीं वोटर लिस्ट में नाम है तो उनके घर जाके हम लोग पता कर रहे हैं कि ये आदमी कहाँ है। और जिस जैसे कि जो जिसका डेथ हो गया है वो है ही नहीं, तो बहुत से जैसे विपक्षी लोग हैं उनका जो है फर्जी डलवा दे रहे हैं, तो उस चीज़ का हम लोग पता कर रहे हैं कि फर्जी ना कोई काम हो। तो हम सबसे हम तो अपना ओपिनियन बताएंगे कि हम प्रधानमंत्री जी से बहुत खुश हैं कि पहले हम देश की महिलाएं सुरक्षित नहीं थे, लेकिन अब जो है हम अपने आप को बहुत सुरक्षित समझते हैं। चाहे रात के आठ बजे हो, चाहे रात के दस बजे हो, कहीं भी हो, हम लोग बिंदास निकल जाते हैं, किसी चीज़ का हम लोग को डर डर भय नहीं लगता है।
अरे हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश है कि चार सौ पार क्या वो पाँच सौ पार कर जाएँ।
और दूसरा
हम इसी हाँ यही कोशिश में हम लोग घर घर जाते हैं, महिलाओं को जागरूक करते हैं और पर्ची बांटते हैं सबको, हर एक घर कोई छूटे ना पावे।
क्या कह रहे थे आप, क्या कह रहे थे?
जैसे कि विपक्षी कहते हैं कि महंगाई है, बेरोजगारी है, तो ऐसा कोई बात नहीं है। क्या पहले नहीं थी?
बहुत सही पहले थी।
क्या नहीं थी? पहले क्या विकास हो रहा था? हम लोग आज देख रहे हैं, 2014 से देख रहे हैं, जब से हमारे माननीय प्रधानमंत्री आए हैं विकास ही विकास हो रहा है। आप इलाहाबाद जाइए, आप काशी पास ही में है, आप काशी देखिए, पहले काशी क्या थी हमारी, इतनी गंदगी थी कि कोई वहाँ बैठ नहीं पाता था, कोई नहाना नहीं चाहता था। क्या कांग्रेस पार्टी क्या ऐसा की थी? विपक्षी पार्टी क्या ऐसा कर रही है? नहीं। लेकिन अब आस्था इतना हो गया है कि प्रधानमंत्री को हर कोई बच्चा बच्चा भी सब कोई चाह रहा है। पहले तो कोई बच्चा नहीं जानता था कि कौन है हमारे देश का प्रधानमंत्री, लेकिन आज गली और नुक्कड़ पे किसी भी बच्चे से पूछेंगे कि बेटा आपके प्रधानमंत्री कौन है, तो गर्व से बताएगा कि ये हमारे प्रधानमंत्री हैं।
अब तो सब जानते हैं।
बिल्कुल, ये थी काशी की महिलाएं और इनकी बात से ये लगता है कि ये इस बार जो है पहले तो नामांकन की प्रधानमंत्री की तैयारियां कर रही हैं कि किस तरीके से प्रधानमंत्री के नामांकन को जो है सफल बनाया जाए, एक जनसैलाब जो है उनके नामांकन में देखने को मिले। और दूसरी बात इनकी ये है कि ये महिलाएं प्रधानमंत्री के द्वारा 10 सालों में की गई विकास की गाथा खुद बयां कर रही हैं। Prabhasakshi के लिए Varanasi से अमित मुखर्जी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।